नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किस तरह से redmi 9 Activ में या redmi 9 में आप Home Screen Layout को चेंज कर सकते हो। अब Home Screen Layout होता क्या है, तो ये जो आपके एप्लीकेशन है, एक रो में चार है और एक कॉलम में आप देख सकते हैं यहाँ पे छः आ जाएंगे। तो आप किस तरह से चेंज कर सकते हो, तो इसके लिए ऐसे होल्ड कर लेना है और चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाओगे तो आपको यहाँ पे Home Screen Layout का ऑप्शन मिल जाता है। चाहे आप मोर पे जाओगे जब भी आपको ये सेम ऑप्शन मिलता है Home Screen Layout का। तो यहाँ पे फाइव इस टू सिक्स करोगे तो ऊपर से लेके नीचे तक तो आपको यहाँ पे सिक्स ही एप्लीकेशंस आएंगे, लेकिन आप देख रहे होगे रो में आपके एप्लीकेशंस बढ़ गए हैं। तो अगर आप ज़्यादा एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हो तो इसको आप सेट कर सकते हो। अब यहाँ पे एक चीज़ और कि आपका ये जो इफ़ेक्ट दिखता है ये आपके यहाँ पे नोटिफिकेशन ड्रॉर अगर सॉरी ऐप ड्रॉर अगर आपने सेट कर रखा है तो इसमें भी दिखता है, आप देख सकते हो, और ये इफ़ेक्ट आपको होम स्क्रीन पे भी दिखता है। तो इस तरह से कर सकते हैं, या फिर आपको अगर अपना पुराना वाला ही आपको लेआउट रखना है तो आप ऐसे कर सकते हैं। तो वीडियो I hope कि आपको अच्छा लगा होगा, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।